हेलो फ्रेंड्स, आपका अपना चैनल Medicine Knowledge Sagar में आपका स्वागत है। तो आज मैं आप लोगों को एक बहुत महत्वपूर्ण सूचना देने जा रहा हूं, क्योंकि आप लोगों के लिए बहुत ही खुशखबरी है। जैसा कि बिहार में बहुत सालों से वैकेंसी नहीं आ रही थी, बट आप लोगों के लिए एक बहुत सुनहरा चांस है। बिहार के स्वास्थ्य विभाग में आपको बम्पर बहाली आने वाली है, जो विभिन्न स्तर के 4568 पदों पर जल्द नियुक्ति की जाएगी। तो इसको मैं डिटेल में आपको बता रहा हूँ, कृपया वीडियो को ध्यान से देखिएगा, स्किप मत करिएगा। चलिए देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि स्वास्थ्य विभाग द्वारा बिहार के जिला अस्पतालों से लेकर मेडिकल कॉलेज अस्पतालों में पारा मेडिकल कर्मचारियों की कमी को दूर का लगातार प्रयास किया जा रहा है। इसी के तहत विभाग ने विभिन्न स्तर के रिक्तियों को निकाला है, जो कि प्रभात खबर में आपको 24 तारीख को ये छपा था, न्यूज़ छपा था। ठीक, मैं आप लोग दिखा दे रहा हूँ। ठीक, देखिए, बिहार के स्वास्थ्य विभाग ने राज्य के अस्पतालों में विभिन्न स्तर के 4568 पदों पर नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू कर दी है। इनमें से कुछ नियुक्तियां बिहार के तकनीकी चयन आयोग से और कुछ नियुक्तियां बिहार कर्मचारी चयन आयोग के माध्यम से की जानी है। ठीक, एक किसके द्वारा होगा? बिहार तकनीकी चयन आयोग से होगा, और दूसरा क्या होगा? बिहारी कर्मचारी चयन आयोग के माध्यम से की जानी है। बिहार की कोशिश है कि आयोग द्वारा इनकी नियुक्ति की अनुशंसा जल्द प्राप्त हो जाए। अगस्त तक आप लोगों को बहाली की प्रक्रिया को पूरी कर लेने का टारगेट है। अगस्त तक आप लोगों को पूरी बहाली की प्रक्रिया हो जाएगी। ठीक, विभाग कर्मचारियों की कमी को पूरा करने का स्वास्थ्य विभाग कर रहा प्रयास। ठीक, आप लोग को ये देख लिए। अब आप लोग को एक इसमें बता दें कि कौन कौन पोस्ट पे वैकेंसी आई है, कौन कौन से पोस्ट खाली हैं, वो आप लोगों को पता चल जाएगा। देखिए, इन पदों पे होने वाली है नियुक्तियाँ। स्वास्थ्य विभाग के आधिकारिक सूत्रों का कहना है कि जिन पदों पर नियुक्ति की जानी है उनमें 1539 पदों पे आपको फार्मासिस्ट की नियुक्ति होगी। इसके अलावा मरीजों के ऑपरेशन में सहायक होने वाले शल्य कक्ष सहायक मतलब OT assistant के 1096 पदों पर बहाली हो रही है। और एक्सरे की जांच के लिए 803 पदों पर एक्सरे तकनीशियन की नियुक्ति की जा रही है। हृदय रोगियों की जांच के लिए 163 पदों पर ECG technician की भी बहाली की जा रही है। इस प्रकार स्वास्थ्य विभाग ने सरकार में अस्पतालों में 967 लिपिकों की नियुक्ति के लिए भी सामान्य प्रशासन विभाग के माध्यम से बिहार कर्मचारी चयन आयोग का विज्ञापन जारी करने का प्रस्ताव भेज दिया है। तो आप लोग कृपया लग जाए अभी से और अपना डॉक्यूमेंट्स रेडी रखें, जैसे ही आता है आप लोग लग जाइए। और जैसे भी नोटिफिकेशन अगस्त तक आ सकता है, इसलिए आप लोगों को रिक्वेस्ट है कि आप लोग अपना अभी से तैयारी कर दीजिए। आप लोग के लिए सुनहरा चांस है नौकरी जॉब लेने का। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तब तक के लिए शुक्रिया, आपका दिन मंगलमय हो।